अस्सलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब उमीद आप सब खुश होंगे खेरिया से होंगे आज मैं एक वाइट हक्का नूडल्स बना रही हूं मैंने यहां पर देखिए चार उबले वाइब अंडे लिये हैं मैंने इसमें से मैं सिर्फ वाइट पार्ट यूज करूंगे एक अल्स बनाने के तरीके में भी डिफरेंस जादा नहीं है चानीज कुजीन है तो चायना के लोग सबस्क्राइब लिएब। शालना मैं यह उग्का नूडल्स ब्रसें पहने कि लोग थोड़ा जादा वेश्पर्ड़ करते हैं। के घका नूडल्स में ज्यादा जाते हैं अगर आप जितना नूडल्स ले रहे हैं उतना वेशटेबल भी होता है अदरवाइस कूकिंग ऐसी चीज है कि आप क्यों पर हैं आप उसे किस तरह से बना रहे हैं मैंने देख्ये बेश्टेबल्स यहां ज्यादा लिए जबके मैं वाइड हक का नूडल्स बना रही हूँ, फिर भी इसमें मैंने वेजड़ेगों जादा लिये हैं, तो फिर बनाना स्टार्ट करते हैं, देखें मैंने यहां पर एक पैन लिया है, हमें नूडल्स को अभुबालना है, मैं ऐसे आधा यूज़ कर चुकी हो पहले, यह एरॉंड तो 50 ग्राम से, ढब देते हैं, और उबाल का बेट करते हैं, यह डूपन करके देखते हैं, देखें, अल्मूस्ट पानी मुबाला आने वाला है, मैं नूडल्स डाल रही हूँ, देखें नूडल्स डालने के बाद अच्छी से इसको चला ला लीज़े, पानी का कोई ऐसा खास अंदाज नहीं है, नूडल्स पूरा डूप जाएं, उतना पानी हमें लेना है, हम इसमें सॉल्ट, ओयल वगारा कुछ भी ने डालेंगे, इसी तरह हम इसे नूडल्स के सॉल्ट होने तक उबालेंगे, शेक कर लेते हैं, पास मिनट हो गया है, यह रखें, नूडल्स ऐसे बेटेन के स्ट्रेंड लेती हु देखें मेरे यहां बाल एक पान लिया है, उस के उपर मैं स्ट्रेनर रख देती हूस मैंने इस तरह से कट किया है इच्छे मैं डालूंगी हाफ टी स्कून कश्मिरी रिच्पिली पाउडर हाफ टी स्कून से थोड़ा से कम है ब्लैक्टो का पाउडर काली मिल्चो का पाउडर अच्छे किटे लालूंगी तब यहाँ मैं फोड़ा साइब करते डालूंगी वन टी स्पून चॉप गाली कही है नहजन पाउडर एकवाट भी प्राई होगी होगी है अब मैंने यहाँ लिया है जी किम्ला में ग्रीन और हरी वाली यह मैं वन हैंद्फूल डालूंगी तिर मैं डाली ही वन हैंद्फूल गाज़त और प्यार प्यार भी मैंने वन हैंद्फूल डाला है हम इसलें हाई ही रखना है ति मैं डालेंगी वन हैंद्फूल कैबच बंगूडी तिरा लेंगी सुझी हम इस सब्दियों में पुर्गुरा पन चाहिए प्रंचीनेश चाहिए ओवर्ठूक नहीं करना है हमें से आपकी मर्जी होता आप यहां पे बींच भी ले सकते हैं सुझ कॉन ले सकते हैं मट्या के दाने ले सकते हैं सब्सक्जियों की चोईस आपके उपर है ति मैं डालूँगी वन टीस्पून ट्रस्ट रेड की लिए अब मैं डालूंगी इसमें नूदल्स मैं आपको एक पीज बताना भी रेजी नूदल्स को मैं ने स्प्रेंग करने के बादी से पानी से वास किया था अब मैं डालूँगी सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अपर रोडिंग डालें क्योंकी फिरम में हम इसमें सॉसेस भी टालेंगे सॉस में भी नमक होता है और मैं इसमें पॉस्टी हेल्प से ही मिक्टर होगी हमें सब्सक्त थोड़ा जबी-जबी करना है कि यह स्प्लेम हमारा हाई है तो यह सब डाल रिम में टू टी स्पून डालूँगी इसके लेकिन ग्रीन चिली सास तू टी स्पून डाल रिम में अब इसमें मैं डालूँगी टूमाटो के जब यह मैं डालूँगी तीन से चार टेबिल स्पून मिला लिजे अच्छी सा लिख्षी से हमें बहुत अच्छे से मिक्स करें तो हमें और जादा पताने भी जूरत नहीं है मैं हाफ ती स्पून से थोड़ा से कम ठीक से जाल रहीं काली मिच्चो का पाउड़ा थोड़ा सा मैं इसमें और कैच्छे पैड़ कर रही हूं मिक्स कर दीजे थोड़ा सा मैं नमस भी आड़ कर रही हूं मुझे नमस थोड़ा सा कम लग रहा है मिक्स कर दीजे नूड़ नूड़ तयार हो जाए है मैं से रिशाउट कर देजी हूं फ्लेम बन कर देजी हूं हमने नूडल्स को रिशाउट कर लिया है हमारे एकबट्स हमने जो अच्छे से पहले फ्राइ किया था इसलिए इस पे बहुत अच्छा सा कलर आया है और बहुत क्रिस्पी भी है इसी तरह आप भी बनाए और मुझे कमेंट्स में बताए कि कैसे बने मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर कीजे मुझे आप सब के कमेंट्स पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है इसलिए प्लीज कमेंट्स किया कीजे ताके मुझे भी पता चाहरे कि मेरी रेसिप्रीज आपको अच्छी लग रहे हैं या नहीं मुझे दुआ में याद रखिए मिलती हो नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिप्रीज साथ इंशालला अल्ला आपिस